हेलो नमस्कार, कैसे हो आप? भावी nursing officer, doctor, I think सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। डियर स्टूडेंट, आज सभी प्यारे बच्चों के लिए AIIMS का एक OFFICIAL UPDATE आप सभी को बताने वाला हूं। अगर ये डॉक्यूमेंट्स नहीं बनवाए तो इनके बिना आपको नहीं मिलेगी AIIMS में सीट। सौ परसेंटेज ट्रूथ है। तो इस वीडियो को, पूरी वीडियो को बड़े ध्यान से आप सभी बच्चों को देखना है। ये एक अपडेट आप सभी बच्चों को पता होना चाहिए, जिसको नहीं पता है तो पूरी वीडियो को ध्यान से देख ले। और कोई फर्स्ट टाइम हमारे इस YouTube channel Gs Planet Institute से जुड़े हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करके, ताकि अपकमिंग हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपसे बच्चों के पास सबसे पहले पूछ पाए। और जो बच्चा AIIMS BSc NURSING की तैयारी कर रहा है तो उनके लिए राफेल 2.0 बैच चल रहा है चार सौ निन्यानवे रुपये में, पैरामेडिकल वालों के लिए भी और अदर स्टेट के एग्जाम में भी काम आ जाएगा। और आपके लिए जो फ्री क्लास चल रही है यूट्यूब पर, रफ्तार सीरीज चल रही है। और एक सबसे बड़ी चीज़, कल हमने आप लोगों के लिए बिल्कुल फ्री टेस्ट सीरीज कर दी है। ये टेस्ट सीरीज के जो प्राइस ले रहे थे ना आपसे, ये भी मैंने आपको बिल्कुल फ्री कर दिया है। ऐप डाउनलोड कर लेना Gs Planet Institute, जिससे कि आपको AIIMS BSc NURSING paramedical की टेस्ट लगाने की मौका मिल पाए। क्योंकि बच्चे, अभी मैं आपको बता दूं कि ये जो दस मॉडल पेपर में पहले पांच मॉडल पेपर हो चुके हैं, अब कल, कल का नाम सॉरी आज, आज शाम को चार से छः बजे लाइव टेस्ट होगा एप्लीकेशन के ऊपर, चार से छः पीएम लाइव टेस्ट। तो जो बच्चा लाइव टेस्ट देगा, फुल सिलेबस का टेस्ट है, नेगेटिव मार्किंग, जो आपके नेगेटिव मार्किंग इस तरीके से AIIMS में पूछी जाती है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये नेगेटिव मार्किंग रहेगी, करेक्ट होने पर एक नंबर मिलेगा, रॉन्ग होने पर माइनस वन अपॉन थर्ड रहेगा, ठीक है। रिव्यू पर छोड़ दोगे तो जीरो रहेगा और नॉट आंसर करोगे तो जीरो रहेगा। तो ये पांच मॉडल पेपर जिनको आप प्रिंट निकलवा सकते हैं, उनका शेड्यूल बता देता हूँ। जैसे आज हो गया एक, फिर छब्बीस तारीख को, फिर दो जून को, फिर चार जून को, फिर छः जून को। इस तरीके से ही आप सारे टेस्ट दे पाओगे ऐप के अंदर। चलो अब हम आपके अपडेट के ऊपर आते हैं। प्यारे बच्चों, हम अपडेट के अगर लोग आप लोगों के लिए बात करना चाहूँ, और ये टेस्ट आपको Gs Planet Institute की ऑनलाइन ई लर्निंग एप्लीकेशन पे ही मिलेंगे और कहीं नहीं मिलेंगे आपको, उन्हीं से पेपर मिल जाएगा आपको सारा एग्जाम में। BSc NURSING, जो बच्चे BSc NURSING की, पहले मैं BSc NURSING के बताना चाहूँ, BSc NURSING का अभी डेट ऑफ एग्जाम चेंज हुई है, वो हुई है आठ और नौ जून को, ठीक है। तो आप सभी प्यारे बच्चों को, अगर आप प्यारे बच्चे ईडब्ल्यूएस वाले हो तो ईडब्ल्यूएस वाले बच्चे इस अप्रैल में आपका दो हज़ार चौबीस पच्चीस सेशन का जो ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट बनना शुरू हुआ है, वो सर्टिफिकेट आप बनवा ले, मतलब आठ जून से पहले पहले आपको लेटेस्ट सर्टिफिकेट बनवाना है। और किस फॉर्मेट में, सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट में। मेरे बच्चे, अगर आपने नहीं बनवाया तो आपको ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो ये इन्फॉर्मेशन मैं आपको इसलिए दे रहा हूँ कि पिछली बार किसी ने इन्फॉर्मेशन नहीं दी थी, मैंने भी दी थी आप लोगों को, लेकिन फिर भी बच्चे इस चीज़ को अवॉइड करते हैं। आप इतनी मेहनत करते हो और आप अपने रिजर्वेशन का फ़ायदा नहीं उठा पाओगे तो फिर वो लॉस होगा बेटा आपके लिए, ठीक है। तो एक अप्रैल दो हज़ार से लेकर 8 जून 2024 के बीच का आपका होना चाहिए। और पैरामेडिकल का ये 22 की जगह 6 जुलाई 2024 तक, तो 1 अप्रैल 2024 से 6 जुलाई के बीच में सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट में बनवाना है। आपके नायब तहसीलदार जी बना देंगे जहां से आपकी तहसील है, ठीक है बच्चे। उसके बाद अगर हम बात करें जो बच्चे ओबीसी के हैं उनकी बात मैं बताना चाहूँ कि 9 जून 2023 से लेकर 8 जून 2024 तक के बीच का, मतलब आपके लिए एक साल का पीरियड है। इस बीच में आप अपनी ओबीसी का सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा बच्चा, ताकि आप कंपटीशन में आ पाओ। पोस्ट बेसिक नर्सिंग का 23 जून 2023 से 22 जून 2024 तक, और बीएससी पैरामेडिकल वाले 6 जुलाई 2024 तक। मतलब अभी आप बनवा लो, आप रिस्क मत लो बेटा, आपको रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना है, कतई नहीं लेना है। आप हो सको तो ये 22 जून से पहले ही बनवा लो भाई, ठीक है। 6 जुलाई का आप लोगों को बिल्कुल भी वेट नहीं करना है बच्चे। ये नेगेटिव मार्किंग होगी AIIMS के अंदर, तो ये आप सभी बच्चे अपना अपना बनवा लें। अब एक चीज़ सभी बच्चों को मैं बता रहा हूँ कि वो बच्चे एलिजिबल हैं जो इंडिया के हैं, ठीक है, जिनकी एज 17 साल है। कब तक बेटा? 31 दिसंबर of the year of admission 2024, इस साल 31 दिसंबर 2024 तक 17 साल के होने वाले हैं, वो ही एलिजिबल हैं। कैंडिडेट बॉर्न आफ्टर सेकेंड जनवरी 2008, मतलब सेकेंड जनवरी 2008 के बाद जिसका जन्म हुआ है, इस दुनिया में जो आया है, वो एलिजिबल नहीं है। इससे पहले अगर आप आए हो तो देन यू आर एलिजिबल, ये AIIMS कह रही है बेटा, ठीक है। ट्वेल्थ पास होना चाहिए, कोई भी बोर्ड से चलेगा, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी और इंग्लिश आपके पास रही रहनी चाहिए, ठीक है। अब उसके बाद परसेंटेज क्राइटेरिया क्या है, अगर आप बीएससी ऑनर्स से करना चाहते हो, तो ऑनर्स नर्सिंग करना चाहते हो, तो आपके ओबीसी जनरल ईडब्ल्यूएस वालों के 55% और 50% एससी एसटी वालों के, और एससी एसटी वालों के पहले वाले डॉक्यूमेंट्स चल जाएंगे, न्यू डॉक्यूमेंट्स नहीं बनवाने। और आप अगर आप AIIMS दिल्ली से करना चाहते हो पैरामेडिकल के कोर्सेज, तो आपके बेटा पैरामेडिकल के कोर्सेज की बात कर रहा हूँ, तब आपके 50% जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस से और 45% एससी एसटी के कैटेगरी के केस में, ठीक है। और अगर आप AIIMS भुवनेश्वर से करना चाह रहे हो तब आपके जनरल ओबीसी से आपके 50% और एससी एसटी से 45%। ये चीज़ आप लोगों की क्लियर होनी चाहिए बच्चे। अभी टोटल अगर हम AIIMS में बात करें प्यारे बच्चे, 1231 सीट है और जनरल कैटेगरी की चार सौ चौरासी, तेईस ये, और आपके AIIMS दिल्ली में टोटल 96 सीट है। तो 96 सीट में आपको इस बार कैसे भी करके एक सीट लेनी है। टोटल 17 AIIMS है, इनकी संख्या आपके एंड होते होते 19 तक आ जाएगी और अगली साल ये संख्या 22 तक पहुंच जाएगी, ठीक है बच्चे।
अब उसके बाद कट ऑफ का क्राइटेरिया मिनिमम इस बार पैंसठ परसेंट है जनरल कैटेगरी के, ये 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 ये, ठीक है। ओबीसी पैंसठ percent, S C forty eight, S T forty eight, W sixty percentage. तो प्यारे बच्चे, मैंने आपको एकदम सही और सटीक इन्फॉर्मेशन दे दी है। आप इस पूरी वीडियो को ध्यान से सुने। दोबारा से अगर कोई इशू रहता है, आपको रियली में लगा कि सर ये वीडियो हमारे लिए हेल्पफुल है, ये वीडियो हमें अपनी कामयाबी की ओर लेके जाएगी, हमें सचेत करेगी ताकि हम अपने जो डाउट्स हैं वो दूर कर पाएँ। रफ्तार सीरीज से सुबह सात बजे रेगुलर जुड़े रफ्तार में आने के लिए, क्योंकि तीस दिन की सीरीज थी, खत्म होने वाली है। ठीक है बच्चे, तो आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, love you to all lovely student. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।